Jai Hind दोस्तों, मैं आपका भाई MOHNISH ibn AZAM आप सबका खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज हम पीपी शुगर बैग्स के स्क्रैप की गाड़ी लोड करने वाले हैं। ये बैग में अप टू 70% बैग्स अच्छे निकलते हैं, मुंह खुले निकलते हैं और बचे हुए जो 30 से 40% बैग होते हैं उसमें लंबे लंबे फालर और रैपर्स निकल जाते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे जैसे कि Khan Saheb मदद कर रहे हैं और ये वाली गाड़ी लोड करने में लगे हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ पूरा नज़ारा, कैसे क्या गाड़ी लोड होती है।
दोस्तों इस वीडियो के माध्यम के ज़रिए आज मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह कचरे कूड़े के ढेर से आप सोना बना सकते हो, यानी कि किस तरह आप बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। आपके स्क्रीन के सामने जो पीपी शुगर बैग्स का स्क्रैप आपको नज़र आ रहा है, ये कंसाइनमेंट में अक्सर लोगों को देख के ये लगेगा अरे इसमें चिकटपन बहुत है, इसमें शक्कर आती है और मक्खी और मधुमक्खियाँ परेशान करती हैं। पर जहाँ पे अक्सर लोगों की नज़र नहीं जाती है वहाँ से एम एस ट्रेडर फ़ायदा यानी कि प्रॉफिट निकलवाता है। आपके स्क्रीन के सामने जो कंसाइनमेंट नज़र आ रहा है, इस कंसाइनमेंट में अप टू 70% तक अच्छे मुंह खुले बैग्स आ जाते हैं। अब 50, 60 और 70% तक लोगों को इसमें बैग्स हासिल हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि यहाँ पे आप तीन तरीके से पैसे कमा सकते हैं अगर आप इसे सेग्रीगेट या शॉर्टिंग करते हैं तो। सबसे पहले इसमें जो अच्छे नग वाले बैग्स जो बंडल में बंधे हुए हैं, ये नग वाले मुंह खुला यानी कि सिलाई खुली हुई बैग्स अगर आप मार्केट में बेचते हैं तो पाँच रुपये से पंद्रह रुपये पर पीस यानी कि प्रति नग बिक जाता है। और जो बैग हल्के फटे फुटे होते हैं या मुंह चीरा होता है, उस बैग को आप कांच भरने के लिए, बियर बॉटल भरने के लिए भंगार वालों को बेच सकते हैं, वो तीन रुपये से पाँच रुपये पर पीस चला जाता है। और तीसरा, इसमें लंबे लंबे फाड़े और रैपर आते हैं जो पैकेजिंग मटेरियल वालों को आप बेच सकते हैं, ये तीस रुपये प्रति केजी तक चला जाता है। और बचे हुए माल को तो आप गट्ठा या गठान बना ही सकते हो।
Khan Saheb वो बंडल खोलिए जरा नीचे का।
दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं, Khan Saheb आपको बंडल खोल के दिखा रहे हैं और ये बता रहे हैं कि हर एक बंडल में कितने अच्छे मुंह खुले हुए या सिलाई खुली हुई बैग्स हैं। अब ये बैग्स पाँच से पंद्रह रुपये पर पीस तक बिक जाते हैं। अब इसमें कुछ बैग्स ऐसे भी होते हैं जो मुंह चीरा होता है यानी कि बीच से कट होता है, छोटे छोटे सुराख होते हैं, तो ये बैग्स जो होते हैं ये भंगार वालों को ये बैग्स चल जाते हैं, ख़ास तौर पे कांच की बॉटल या बियर बॉटल्स भरने के लिए। और जो बचे हुए बैग्स रहते हैं, जिन बैग्स को आप वापर नहीं सकते, वो बैग आप गलाने के लिए वापर सकते हैं। इनमें 20 से 30% के करीब फाले भी निकल जाते हैं। फाले, रैपर या पैकेजिंग मटेरियल, ये खास तौर पे लंबे लंबे PP Bags के शीट होते हैं, इसे आप पैकेजिंग मटेरियल के लिए वापर सकते हैं। मार्केट में फालों का इतना डिमांड है कि 30 से 35 रुपए किलो तक बिक जाता है। पर इसी शक्कर बैग के कंसाइनमेंट में अक्सर व्यापारियों का सवाल होता है कि Khan Saheb एम एस ट्रेडर ये बताएं कि इसमें तो शक्कर भी निकलता है, तो वो शक्कर को हम कैसे कवर करें, ये तो हमारे काम का नहीं होता है। पर आपको बता दूं ये पूरा सच नहीं है। एक कंसाइनमेंट में अप्रॉक्सीमेट 10 से 15 किलो शक्कर निकलता है, यानी कि 5 टन का जो एक कंसाइनमेंट होता है उसमें अप टू 15 केजी या 20 केजी तक शक्कर निकलता है। पर यह शक्कर भी बिकता है, बस बेचने वाले को सही जगह पता होना चाहिए। अल्कोहल बनाने वालों से लेके जो फिल्म स्टूडियोज़ में कांच जो शुगर कोटिंग के बनते हैं वो और अन्य शुगर वापरने वाले कंपनीज इन शुगर को लेती हैं। मार्केट में 40 रुपये किलो के करीब शक्कर बिक रहा है, पर अगर आप इसे 25 रुपये किलो में भी बेचते हैं तो भी आपका मुनाफा है, फ़ायदा है। मैंने 100 किलो का एक एस्टिमेट दिया है, पर शक्कर अप्रॉक्सीमेट 15 किलो के आसपास निकलता है 5 टन के कंसाइनमेंट में। आप जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इस गाड़ी में हम ज़्यादातर वो बंडल ही लोड कर रहे हैं, क्योंकि बंडल में सबसे ज़्यादा मुंह खुले हुए, सिलाई खुले हुए बैग्स हैं। पर जब तक आप बंडल खोलेंगे नहीं तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि इसमें कितने अच्छे बैग्स हैं, कितने अच्छे नहीं। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, ये कचरे के ढेर में सोना छुपा है, पर कई स्क्रैप डीलर्स को मालूम नहीं पड़ता, और इस बात को एम एस ट्रेडर ने पता किया। एम एस ट्रेडर की ये पहली गाड़ी नहीं है, इसी शुगर बैग की ये चौथी गाड़ी है, और हमारे अभी तक पहले 3 जो क्लाइंट्स हैं, ये 3 क्लाइंट्स फिर डिमांड कर रहे हैं ये बैग की सप्लाई के लिए, क्योंकि एक बार जब कंसाइनमेंट उतरता है और एम एस ट्रेडर जिस तरह बताता है उस तरह अगर ये शॉर्टिंग और सेग्रीगेट करते हैं तो इनका लाभ और फ़ायदा ही होगा। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, इस बैग के अंदर आपको अक्सर एलडी की एक कोटिंग मिलती है और वो वाकई में एलडी होता है, ना वो एचएम होता है ना वो फेडरल एलडी होती है। ये एलडी अगर आप इसे झटक लेते हैं तो ये एलडी की क्वालिटी 40 से 55 रुपए किलो की बन जाती है, यानी कि आपने पीपी शुगर बैग की कीमत में एलडी को भी ले लिया। 5 टन के कंसाइनमेंट में अगर 1 टन भी एलडी बैग निकलता है तो भी आपने डबल मुनाफा कमा लिया। बस ये कमाने का तरीका होता है। अब आप देख पा रहे होंगे Khan Saheb 60 साल की आयु में भी इस तरह मेहनत कर रहे हैं कि वो अपने क्लाइंट को सेटिस्फाई कर सकें, और इसी के लिए अंदर घुस घुस के बंडल निकाल रहे हैं। और आगे भी हम आपको दिखाएंगे कि इस कचरे के पहाड़ में किस तरह अंडर बंडल छुपे हुए हैं, और ये बंडल आपको मुंह खुले बैग्स का आनंद देंगे और मुंह खुले बैग्स का आपको ओवरऑल एक्सपीरियंस देंगे। इसमें जो फाले निकलते हैं, ये फाले भी बहुत ज़्यादा मार्केट में डिमांडिंग होते हैं।
बहुत बढ़िया दोस्त। हाँ दोस्त, ये जो बंडल बंडल है ना बैग का, इसको ऐसा थप्पी लगाओ और छोटे माल को दबाओ।
अब आपके स्क्रीन के सामने आप देखिए, आपको दिखाई दे रहा है किस तरह साफ सुथरे क्लीन बैग का कंसाइनमेंट आपको नज़र आ रहा है।
इसी तरह के बैग्स, अब आप देखें, इसी तरह के बैग्स अगर आपको मिलेंगे तो आप इसमें कितना लाभ उठा पाएंगे। पर फिर से घूम फिर के बात वही होती है कि अगर आपको इस तरह का कंसाइनमेंट लेना है तो आपको सेग्रीगेशन करना होगा। हम अप टू सेवेंटी परसेंट बोलते हैं, पर इसमें निकलने के लिए चालीस प्रतिशत के करीब, पचास प्रतिशत के करीब, साठ प्रतिशत के करीब, कभी-कभी नसीब अगर आपके साथ दे दे तो सत्तर प्रतिशत के करीब मुंह खुले यानी कि सिलाई खुले वाले बैग्स निकल जाते हैं। चलिए अब इस वीडियो में आगे भी आपको कुछ और जानकारी देते हैं।
देखिए दोस्तों, हाँ ये देखिए फाले फाले, ये देखिए सब फाला।
कपड़े की गटान पैकिंग के लिए और बड़ी बड़ी बोत बनाने के लिए भी वापरे जाते हैं। इनमें जो गंदे बैग्स होते हैं, एम एस ट्रेडर इस बात का ख्याल रखता है कि वो गंदे बैग्स कम से कम क्लाइंट को जाएं। तो इसी के लिए हम लेबर्स को बात बात पे ताकीद करते रहते हैं कि कचरा मत लोड करना वरना क्लाइंट नाराज़ हो जाएगा। क्लाइंट नाराज़ होगा तो रोज़गार रुक जाएगा और अगर रोज़गार रुकेगा तो आपका पैसा कहाँ से आएगा। ये बात जब बार बार हम हमारे कामगारों को कहते हैं तो कामगारों के दिमाग में ये बात बैठ जाती है और वो पूरी कोशिश करते हैं कि जो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है उसको फुलफ़िल की जाए। मैं इस वीडियो के माध्यम के ज़रिए आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अगर आपके हाथ ऐसा कंसाइनमेंट लगता है तो आप कम से कम तीन बार उसे अच्छे से वेरीफाई करें और एक दिन में तीन बार वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं है। आप तीन दिन मुसलसल जाएं और हर बार वेरीफाई करें, बंडल को छाटें, अंदर घुसें और अच्छी तरह चेक करें, क्योंकि अगर पैसा है कमाना तो ध्यान भी है लगाना। अगर आप ध्यान लगा पाते हैं, अच्छे से वेरीफाई कर पाते हैं तो ऐसे कंसाइनमेंट आपके भी हाथ में आएंगे। यानी कि खरीदेंगे माल आप कौड़ियों के दाम और बेचेंगे उसे सोने के दाम। तो चलिए फिर मिल के गाते हैं कच्चा बादाम, जोक सपाट। अगर आपको ये मजाक पसंद आया होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं, क्योंकि आपके कमेंट पढ़ने से हमें पता चलता है कि हमारा परिवार कितना बड़ा है। और कमेंट बॉक्स में सिर्फ यही ना लिख के बताएं बल्कि फीडबैक भी दें, क्योंकि आपके फीडबैक से एम एस ट्रेडर को सुधरने में, आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। और आपके फीडबैक में अगर आप मदद मांगेंगे तो परिवार से मदद मांगने पे परिवार से मदद मिलती है। और एम एस ट्रेडर एक परिवार है और आप उस परिवार के मेंबर। और जब भी किसी परिवार के सदस्य को मदद की आवश्यकता होती है तो परिवार हाजिर होता है। इसी के लिए तो हम कहते हैं सलूद मी फैमिलिया। आप हमारा परिवार हैं और ऐसे ही हमारे परिवार को बड़ा करने में मदद करें। अगर आपको स्क्रैप की जानकारी, Plastic Scrap के बिज़नेस की जानकारी मार्केट में कोई नहीं प्रोवाइड कराता है तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे टाइमिंग अनुसार आप हमें कॉल करें। अगर आप आपका फ़ोन नहीं रिस्पॉन्स करते हैं तो व्हाट्सएप पे अपनी डिटेल्स के साथ अपने प्रश्नों को छोड़ दें, शेयर कर दें। हम अवश्य आपकी सहायता करेंगे फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की रज़ा के लिए। क्योंकि एम एस ट्रेडर का ये गोल और मोटो है कि अगर देश से बेरोज़गारी को है भगाना तो उद्योग को, बिजनेस को दिल से है अपनाना।
आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है और ये वीडियो वाकई में आपकी ज़िंदगी बदल रहा है तो एक लाइक बटन ज़रूर दबा के जाएं। और मुसलसल अगर एम एस ट्रेडर के वीडियो देखने के आपका मन करता है और आप चाहते हैं कि ऐसे ही आप हमारे वीडियोस देखें तो सब्सक्राइब बटन कहाँ पे है ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं, फ़ौरन सब्सक्राइब बटन दबाएं और परिवार का एक सदस्य बन जाएं। मैं आपका भाई MOHNISH ibn AZAM आपसे गुजारिश करूंगा, आपका फीडबैक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो कमेंट बॉक्स खुला है आपके लिए, फीडबैक ज़रूर शेयर करें। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी के लिए मैं आपका भाई आपसे इजाज़त चाहता हूँ और एंड क्रेडिट सीन देखना ना भूलें। सिर्फ मार्वल वाले नहीं, आजकल एम एस ट्रेडर भी एंड क्रेडिट सीन डाल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, Jai Hind, Jai Maharashtra.
दोस्तों क्या कभी आप इतना थके हो? देखिए हाथ देखिए Khan Saheb का, चेहरा देखिए और ये कपड़ा देखिए।
और मैं बोलूँ
बोलिए बोलिए, क्या बोल रहे हैं?
कुछ गधे लोग को कमेंट आता है, कुछ लोग बोलते हैं एम एस ट्रेडर से काम मत करो। मैं उन भड़ुए लोगों को बोलता हूँ आके देखो एम एस ट्रेडर को। एम एस ट्रेडर खुद मेहनत करता, साले एक बार कुर्सी छोड़ के आके मेहनत करके दिखाओ, तब तुम्हें याद आएगा कि एम एस ट्रेडर क्या चीज़ है। एम एस ट्रेडर खुद काम करता है, तुम लोग को जैसा साले फ्रॉड नहीं करता है कुर्सी पे बैठ के। आज मैं पहली बार गाली दे रहा हूँ, बुरा लगता है। कुछ लोगों को कमेंट दे के बुरा लगता है कि मैं, कुछ लोग क्या बोलते हैं, एम एस ट्रेडर से फ़ोन मत करो, बात धंधा मत करो। अरे साले आके देखो एम एस ट्रेडर क्या करता है, मेहनत करो तब मालूम पड़ेगा।
तो मतलब मेहनत की खाते हैं Khan Saheb.
मेहनत किया जाता है, कुर्सी में नहीं बैठा, कुर्सी बैठने वाले फ्रॉड करते हैं, होशियार रहो उनसे।